Hello everyone, welcome to the channel Gyapan Academy. चलिए समझते हैं फिजिक्स का नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है अपवर्तनांक यानी कि Refractive Index. बहुत ही सिंपल टॉपिक है, लेकिन स्टूडेंट्स इसको समझने की कोशिश ही नहीं करते हैं, जिससे उन्हें समझ में नहीं आता। बस आप लोगों को थोड़ा सा दिमाग लगाना है और बाकी सारी चीज़ मुझ पर छोड़ देनी है। मेरा काम है आप लोगों को समझाना, ठीक है। तो चलिए देखिए, अपवर्तनांक जो है ना, अपवर्तनांक को इसके पहले वाले वीडियो में मैं बता चुकी हूँ। क्या बताई थी, स्नेल का नियम याद कीजिए कि अगर आप दो माध्यमों को फिक्स कर लेते हैं और एक प्रकाश के कलर को चूज़ कर लेते हैं यानी कि रंग को चूज़ कर लेते हैं, तो आपतन कोण की ज्या यानी कि साइन आई और अपवर्तन कोण की ज्या यानी कि साइन are का अनुपात यानी कि भाग एक नियतांक आता है और उसी नियतांक को बोलते हैं हम लोग अपवर्तनांक, Refractive Index, ठीक है। अब ये जो मैं अभी बोली ना, ये ठीक इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। अब ज़रा इसके आगे समझते हैं। अपवर्तनांक को एन से सूचित किया जाता है। किसे सूचित किया जाता है? एन से डिनोट किया जाता है। अब देखिए, जिस माध्यम का अपवर्तनांक ज़्यादा रहेगा ना, वो ज़्यादा चमकेगा। देखिए, मान लीजिए हीरा को देखें, हीरा का अपवर्तनांक होता है एन 2.42। उसके बाद ले लीजिए कांच का, कांच का होता है 1.52। बर्फ़ का ले लीजिए, बर्फ़ का होता है अपवर्तनांक 1.3133, 1.33। और जल का होता है, मतलब इसी तरह एक वायु का ले लीजिए, वायु का होता है अपवर्तनांक 1.0003, ठीक है। मतलब जिसका अपवर्तनांक ज़्यादा वो ज़्यादा चमकेगा, वो ज़्यादा चमकीला होगा। देखिए, हीरा का अपवर्तनांक 2.42 है तो ये ज़्यादा चमकेगा, उससे कम चमकेगा कांच, क्योंकि इसका हीरा से कम है अपवर्तनांक 1.52। उसी तरह वायु का कांच से भी कम है, इसीलिए वायु कांच से भी चम, कम चमकेगा। वायु नहीं चमकता है, देखते हैं आप लोग जब लाइट पड़ती है तो हवा भी चमकता है, ठीक। तो 1.003 इसका कम होता है, इसीलिए कम चमकता है, ठीक। तो जिसका अपवर्तनांक ज़्यादा वो ज़्यादा चमकेगा, वो ज़्यादा चमकीला होगा, और जिसका अपवर्तनांक कम वो कम चमकीला होगा। अब ज़रा ध्यान दीजिए, आपके बुक में लिखा हुआ मिलेगा एन वन टू, इसका क्या मतलब है? एन का मतलब तो आप लोग जानते ही हैं अपवर्तनांक। वन टू क्या है? वन टू है माध्यम, जैसे कि एक माध्यम और दो माध्यम, तभी ना एक माध्यम से प्रकाश दूसरे माध्यम में जाएगी, ठीक है। तो क्या है वन टू? माध्यम है। अब आप लोग इसको बोलेंगे कैसे, क्या मतलब इसका? तो इसका मतलब ये हुआ कि देखिए, जो पहले लिखा है ना, वन पहले लिखा है ना, तो माध्यम वन का अपवर्तनांक बाद वाले के सापेक्ष, बाद में क्या है दो, तो माध्यम वन का अपवर्तनांक बाद वाले यानी कि माध्यम दो के सापेक्ष। आप लोगों को इसी तरह पढ़ना है। कहीं भी अगर आपको एन वन टू मिलेगा तो क्या पढ़ेंगे, माध्यम एक का अपवर्तनांक, क्योंकि एक पहले लिखा है, और बाद वाले के सापेक्ष यानी कि माध्यम दो के सापेक्ष। ठीक, अगर आप इसको प्रकाश की चाल में लिखना चाहें, प्रकाश की चाल में भी लिखा जाता है, मतलब स्पीड, माध्यम में प्रकाश की स्पीड के हिसाब से लिखा जाता है। तो देखिए यहाँ पर सबसे बाद में क्या है, दो, तो बाद वाला जो माध्यम होता है ना उसको ऊपर लिखा जाता है, माध्यम दो में प्रकाश की चाल, और जो पहले होता है उसको नीचे लिखा जाता है, माध्यम वन में प्रकाश की चाल। ठीक है, यहाँ पर उल्टा हो जाता है, माध्यम दो में प्रकाश की चाल ऊपर और माध्यम एक जो पहले है उसको नीचे, यानी कि बाद वाले के ऊपर और पहले वाले को नीचे। ठीक है, अब देखिए इसको आप लोग शॉर्टकट में भी लिख सकते हैं। माध्यम दो में प्रकाश की चाल को आप we to भी लिख सकते हैं। V होता है प्रकाश की चाल, V का मतलब velocity of light, और टू होता है माध्यम दो, यानी कि माध्यम दो में प्रकाश की चाल, तो इसीलिए V two upon V one. V one क्या हो गया, माध्यम वन में प्रकाश की चाल। सिंपल, इतना लंबा लिखने की क्या ज़रूरत है, इतना ही छोटा लिखिए ना, V two upon V one. ठीक, तो यहाँ पर आप लोगों को क्या समझ में आया कि अगर कहीं भी एन वन टू मिलेगा तो आप लोगों को क्या बोलना है, माध्यम वन का अपवर्तनांक माध्यम दो के सापेक्ष, यानी कि पहले वाले का अपवर्तनांक दूसरे वाले के सापेक्ष। और अगर अपवर्तनांक में नहीं लिखना है, प्रकाश की चाल में लिखना है, तो आपको सबसे पहले जो बाद में है उसमें प्रकाश की चाल को ऊपर लिखना है और जो पहले है उसमें प्रकाश की चाल को नीचे लिखना है। ठीक है, अगर मैं अगर एक और एग्जांपल दूँ एन डब्ल्यू ए, तो आप क्या इसको अब लिख लेंगे ना, अपने आप से बोल लेंगे ना। देखिए डब्ल्यू का मतलब होता है वाटर और ए का मतलब होता है एयर, वायु और जल, जल और वायु। तो यहाँ पर आप लोग कैसे बोलेंगे, एन डब्ल्यू ए है तो जो पहले है उसका अपवर्तनांक यानी कि जल का अपवर्तनांक बाद वाले के सापेक्ष, पहले का अपवर्तनांक बाद वाले के सापेक्ष, यानी कि जल का अपवर्तनांक डब्ल्यू का अपवर्तनांक किसके सापेक्ष, एयर यानी कि हवा के सापेक्ष। और अगर आप लोग इसको प्रकाश की चाल में लिखेंगे तो जो बाद वाला है उसमें प्रकाश की चाल ऊपर जाएगा, यानी कि वायु में प्रकाश की चाल ऊपर, और जो जल है जो पहले है इसीलिए जल का नीचे चला जाएगा, जल में प्रकाश की चाल। ठीक है, यही पैटर्न आप लोगों को लेकर चलना है, यही है नियम इसको पढ़ने का। एन डब्ल्यू ए या फिर अगर मिल जाता है N seventy three, N ninety three, N seventy five, ठीक है, तो आप इसको उसी तरह पढ़ेंगे, माध्यम सात का अपवर्तनांक माध्यम तीन के सापेक्ष, माध्यम नाइन का अपवर्तनांक माध्यम तीन के सापेक्ष, ठीक है, और माध्यम सात का अपवर्तनांक माध्यम पाँच के सापेक्ष। अगर इसको प्रकाश की चाल में लिखना है तो माध्यम तीन में प्रकाश की चाल ऊपर चला जाएगा और जो पहले है वो नीचे चला जाएगा। सिंपल पैटर्न समझ में, यही है नियम। मान लीजिए आप लोग बचपन में ए बी सी डी सीखे होंगे तो A B C D E F G ये जेड तक आप लोग सीखेंगे तो इसको ए बी सी डी ना पढ़ते होंगे, यही नियम है, ए बी सी डी ही पढ़ना है। अब इसको जेड एक्स सी भी नहीं ना पढ़ने लगेंगे, यही नियम ही है पढ़ने का। उसी तरह इस इसको भी एन वन टू या फिर एन डब्ल्यू या जो कोई भी रहेगा उसको नियम यही है कि पहले वाले का अपवर्तनांक बाद वाले के सापेक्ष लिखना है, सिंपल, ठीक। अब ज़रा आगे बढ़िए। अब दिया रहेगा एक और चीज़, एन टू वन अब आपको मिलेगा, एन टू वन। अब आप लोग इसको पकड़ सकते हैं ना, लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि आप लोग पैटर्न पकड़ लिए होंगे। क्या होगा, माध्यम जो पहला है, माध्यम पहले क्या लिखा है दो, तो माध्यम दो का अपवर्तनांक, माध्यम दो का अपवर्तनांक बाद में क्या है एक, यानी कि माध्यम एक के सापेक्ष, ठीक है, सिंपल। अगर आप लोग ऐसा ही सोचे थे तो बिल्कुल सही, ऐसा ही है, इज इक्वल टू. अब आप लोग दूसरे तरीके से भी प्रकाश की चाल में लिख सकते हैं, तो क्या होगा बोलिए, जो बाद में होता है उसको ऊपर लिखा जाता है ना, तो माध्यम वन में प्रकाश की चाल, वन में प्रकाश की चाल अपॉइंट क्या हो जाएगा, जो पहले है माध्यम दो, तो माध्यम दो में प्रकाश की चाल, माध्यम दो में प्रकाश की चाल, ठीक, ये हो गया। अब इसको शॉर्टकट में लिखिए, कैसे लिख सकते हैं, माध्यम एक में प्रकाश की चाल को we one लिख सकते हैं, क्योंकि v क्या है, प्रकाश की चाल एक, माध्यम वन, और V one upon V two, simple, ठीक। अब देखिए यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया। मतलब अगर आपको ऐसा कहीं भी मिलता है N thirty one, N ninety one, कुछ भी, तो आपका पहले वाले का अपवर्तनांक बाद वाले के सापेक्ष लिखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। अब मिलेगा आप लोगों को एक और चीज़ आप लोगों के बुक में, सिर्फ एन वन मिलेगा, एन वन। तो इसको आप लोग कैसे लिखेंगे, माध्यम एक का अपवर्तनांक, माध्यम एक का अपवर्तनांक, जरा ध्यान दीजिए, एक का पहले वाले का अपवर्तनांक बाद वाले के सापेक्ष लिखा जाता है ना, तो पहले वाला तो माध्यम मिल गया, माध्यम वन का अपवर्तनांक, अब किसके सापेक्ष, बाद में तो मैं कुछ लिखी नहीं हूँ, ना टू लिखी हूँ, ना थ्री, ना फोर, कुछ भी नहीं लिखी हूँ, तो किसके सापेक्ष? तो माध्यम एक का अपवर्तनांक कुछ भी नहीं के सापेक्ष। और जहाँ पर कुछ भी नहीं होता है, कोई माध्यम नहीं होता है, उसे क्या कहते हैं? निर्वात कहते हैं। तो ये क्या हो गया? माध्यम एक का अपवर्तनांक कुछ भी नहीं के सापेक्ष, क्योंकि यहाँ पर कुछ भी नहीं है, तो कुछ भी नहीं के सापेक्ष मतलब निर्वात के सापेक्ष। जहाँ पर कुछ भी नहीं होता है, कोई माध्यम नहीं होता है प्रकाश की चलने की, वो क्या होता है? निर्वात। तो निर्वात के सापेक्ष, ठीक। और इसको प्रकाश की चाल में लिखना है तो कैसे लिखेंगे? बाद वाले का, बाद वाले में प्रकाश की चाल को ऊपर लिखना है और पहले वाले को नीचे लिखना है। तो बाद वाले में प्रकाश की चाल यानी कि कुछ भी नहीं है यहाँ पर, तो निर्वात में प्रकाश की चाल, निर्वात में प्रकाश की चाल अपॉइंट क्या हो जाएगा? वन। माध्यम वन में प्रकाश की चाल, पहले वाला नीचे आता है ना, तो माध्यम वन में, माध्यम एक में प्रकाश की चाल। अब इसको शॉर्टकट में लिख दीजिए, निर्वात में प्रकाश की चाल को बोलते हैं सी, अपॉइंट सी से सूचित किया जाता है, और माध्यम एक में प्रकाश की चाल को we one बोल सकते हैं। ठीक, बहुत अच्छा। अब इसी तरह आपको मिलेगा एन टू, एन टू बराबर क्या लिखेंगे? माध्यम दो में प्रकाश की, सॉरी, माध्यम दो का अपवर्तनांक ना, पहले अपवर्तनांक में लिखिए, माध्यम दो का अपवर्तनांक, माध्यम दो का अपवर्तनांक क्या हो जाएगा? बाद वाले के सापेक्ष। यहाँ पर बाद में तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं मतलब निर्वात, तो माध्यम दो का अपवर्तनांक निर्वात के सापेक्ष। ठीक, माध्यम दो का अपवर्तनांक निर्वात के सापेक्ष। इसको प्रकाश की चाल में लिखना है तो कैसे लिखेंगे? बाद वाले में प्रकाश की चाल यानी कि निर्वात में प्रकाश की चाल, तो निर्वात में प्रकाश की चाल अपॉन क्या हो जाएगा? माध्यम दो में प्रकाश की चाल, माध्यम दो में प्रकाश की चाल। ठीक, समझ में आया? यही है नियम लिखने का। अब देखिए, निर्वात में प्रकाश की चाल को सी लिख सकते हैं क्योंकि सी से सूचित किया जाता है ना निर्वात में प्रकाश की चाल को, और फिर माध्यम दो में प्रकाश की चाल we to. ठीक है, निर्वात में प्रकाश का चाल कितना होता है? सी। निर्वात में प्रकाश की चाल यानी कि जहाँ पर कुछ भी नहीं होता है वहाँ पर प्रकाश कितने स्पीड के साथ जाती है, तो देखिए three into ten to the power eight metre per second के स्पीड से निर्वात में चलती है। यानी कि जहाँ पर कोई माध्यम नहीं होता है, ना ठोस ना द्रव ना गैस, वहाँ पर प्रकाश बड़ी स्पीड के साथ चलती है, और वो स्पीड क्या है? तीन into three into ten to the power eight metre per second. ठीक है, इसको कन्वर्ट करेंगे, थ्री पर एट है ना, तो थ्री पर आठ ठो जीरो लगा दीजिए, one two three four five six seven eight, इतना मीटर पर सेकेंड, यानी कि निर्वात में प्रकाश इतना मीटर, कितना मीटर है, तीन पर एट जीरो है, इतना मीटर एक सेकेंड में चलता है। तो सोचिए कितना फास्ट चलता है प्रकाश निर्वात में, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये समझ में आ गया ना। अब देखिए माध्यम, जब किसी भी माध्यम का अपवर्तनांक ना निर्वात के सापेक्ष लिखा जाता है तो उसे बोला जाता है निरपेक्ष अपवर्तनांक। किसी भी माध्यम का अपवर्तनांक निर्वात के सापेक्ष लिखा जाता है तो उसे क्या बोलते हैं, निरपेक्ष अपवर्तनांक। देखिए यहाँ पर माध्यम वन का अपवर्तनांक किसके सापेक्ष लिखा गया है, निर्वात के सापेक्ष लिखा गया है, इसीलिए एन वन को क्या बोलेंगे, निरपेक्ष अपवर्तनांक। एन वन को क्या बोलेंगे, निरपेक्ष अपवर्तनांक। तो मैं यहाँ पर लिख दूँ निरपेक्ष अपवर्तनांक, ठीक। यहाँ पर एन टू को भी देखिए, एन टू क्या है, एन टू का अपवर्तनांक किसके सापेक्ष लिखा गया है, निर्वात के सापेक्ष, यानी कि एन टू भी क्या है, निरपेक्ष अपवर्तनांक, ठीक। यानी कि माध्यम वन का एन वन को इस तरह भी बोला जा सकता है कि माध्यम एक का अपवर्तनांक निर्वात के सापेक्ष, या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं कि माध्यम वन का निरपेक्ष अपवर्तनांक, क्योंकि निर्वात के सापेक्ष लिखा गया है, सिंपल, ठीक है। अब जरा यहाँ पर आइए, क्या क्या आप लोगों को फॉर्मूला मिल गया, N one two is equal to क्या मिला, V two upon V one, माध्यम दो में प्रकाश की चाल अपॉन माध्यम वन में प्रकाश की चाल। फिर एन टू वन लिखे तो क्या मिला, V one upon V two. फिर एन वन सिर्फ था, एन वन तो क्या मिला, C upon V one. N two सिर्फ था तो क्या मिला, सी अपॉन वी टू, ठीक। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब देखिए आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आप लोगों को बताती हूँ क्योंकि यहाँ पर मैं मिटाऊंगी। अब आगे आप लोगों को एक लॉजिक समझ में आएगा जो मैं बताऊंगी ना, उससे बहुत ही अच्छा एक ट्रिक मिलेगा, और वो चलिए समझते हैं। देखिए एन वन में एन वन में एन टू से भाग दीजिए, यानी कि N one upon N two कीजिए, एन वन बटा एन टू। तो ज़रा ध्यान दीजिए क्या है, एन वन का मान कितना है यहाँ पर, एन वन का मान, एन वन का मान है C upon V one, C upon V one. ऐसे लिख दी हूँ तो कोई बात नहीं ना, अच्छा चलिए इस तरह लिख देती हूँ, सी अपॉन वी वन, ठीक, बटा एन टू का मान कितना है, एन टू का मान है C upon V two, C by V two is equal to, अब इसको सॉल्व कीजिए, ऊपर वाला नीचे वाला गुणा होकर ऊपर चला जाता है, सी इंटू we to ऊपर और बीच वाला नीचे चला जाता है, सी इंटू we one.
सी से सी कट गया, V upon V two, sorry V two upon V one, ठीक है। तो यहाँ पर क्या मिला हम लोगों को, N one upon N two is equal to V two upon V one. क्या मिला, V two upon V one. अब ध्यान दीजिए V two upon V one किसके बराबर है, V two upon V one N one two के बराबर है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि N one upon N two is equal to N one two. ये आप लोगों को एक चीज़ मिल गई जो कि मैं आगे बताऊंगी। अब एक और काम कर लीजिए, अब एन टू में एन वन से भाग दीजिए। यहाँ पर N one by N two कर रहे थे ना, अब N two by N one कीजिए, is equal to N two का मान कितना है, C upon V two by N one का मान कितना है, सी अपॉन वी वन. इसको सॉल्व कीजिए, क्या हो जाएगा, C into V one upon C into बीच वाला we to, सी से सी कट जाएगा, we upon we to. इतना तो आप लोग मैथमेटिक्स जानते ही होंगे कटाने वाला। तो N two upon N one is equal to क्या मिला हमें, V one upon V two. अब फिर से ध्यान दीजिए, V one upon V two किसके बराबर है, एन वन टू के बराबर है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि N two upon N one, V one upon V two के जगह एन वन टू लिख सकते हैं, तो सॉरी एन टू वन लिख सकते हैं ना, तो एन टू वन। तो ये आपको एक और चीज़ मिल गई। अब इसका क्या मतलब है ज़रा समझिए इन दोनों का। इसका मतलब ये है कि अगर कहीं भी एन वन टू लिखा रहता है, अगर कहीं भी एन वन टू लिखा रह सकता है, लिखा रहता है तो आप उसको N one upon N two भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, N one by N two लिख सकते हैं। या फिर अगर आपको कहीं एन टू वन मिलता है तो आप उसको N two upon N one लिख सकते हैं, N two upon N one लिख सकते हैं। और ध्यान दीजिए यहाँ पर एन वन टू क्या है, माध्यम वन का अपवर्तनांक टू के सापेक्ष, जबकि एन वन क्या है, माध्यम वन का निरपेक्ष अपवर्तनांक। यहाँ पर एन टू क्या है, माध्यम दो का निरपेक्ष अपवर्तनांक, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ हमको समझ में आ गई कि अगर कहीं भी एन टू वन लिखा है तो N two upon N one, अगर कहीं एन सेवेंटी थ्री लिखा है तो N seven upon N three, अगर एन डब्ल्यू ए लिखा है तो N W upon N A लिख सकते हैं, एन नाइन्टी वन लिखा है तो N ninety N nine upon N one. इससे हमें एक चीज़ प्राप्त होती है कि कहीं भी अगर एन वन टू या फिर किसी माध्यम का अपवर्तनांक दूसरे अपवर्तनांक के सापेक्ष लिखा है तो हम उसका अपवर्तनांक बटा बाद वाले का अपवर्तनांक लिख सकते हैं। मतलब यहाँ पर एन फोर्टी फाइव है तो N four upon N five हम लोग लिख सकते हैं। ये दोनों चीज़, ये दोनों फार्मूला हमें यही सिद्ध करता है, ठीक है। तो यहाँ तक समझ में आया। मतलब जो है ना, यहाँ पर ये ये दोनों यही सिद्ध करते हैं कि आप एन वन टू को N one upon N two लिख सकते हैं, ठीक है। अब ये बात समझ में आ गई, बहुत अच्छा। अब आपको मिलेगा कि sine i upon sine r is equal to N one two. तो आप इसको इस तरह भी तो लिख सकते हैं ना, एन वन टू को क्या लिख सकते हैं, N one upon N two. तो आप sine i upon sine r is equal to N one बटा एन टू लिख सकते हैं ना, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो ये आप लोगों का फार्मूला मिल गया। आप लोगों को बोल देगा कि माध्यम वन का अपवर्तनांक इतना है, दे देगा, और आई का मान दे देगा, आर का मान दे देगा, और बोलेगा कि माध्यम दो का निकालिए अपवर्तनांक, तो सिंपल निकाल सकते हैं, इन तीनों में मान भर देंगे निकल जाएगा। या फिर इन तीनों का दे देगा, इसका मान निकालने के लिए बोल देगा, या फिर इनका मान नहीं देगा, इन तीनों का दे देगा, और कोई ना कोई इसमें से एक निकालने के लिए देगा। तो आप न्यूमेरिकल में तो बना सकते हैं ना, सिंपल डाल सबका मान डालकर। अब देखिए ये साइन आई, यहाँ पर एक और चीज़ मैं बता दूँ, शुरू में भूल गई थी। देखिए sine i upon sine r is equal to क्या है, अपवर्तनांक यानी कि एन। तो हम लिख सकते हैं कि n is equal to sine i upon sine r लिख सकते हैं ना। तो ये भी आप लोगों का एक फार्मूला बन गया। ये भी आप लोगों का देखिए फार्मूला नंबर वन टू थ्री और ये हो गया आप लोगों का फोर, ठीक है। तो इससे आप लोगों को न्यूमेरिकल पूछेगा, आप लोगों को इसी फार्मूला से बनाना है। इसमें आप लोगों का आई का मान दे देगा, आर का मान दे देगा, अपवर्तनांक निकालने के लिए बोलेगा, तो आप लोग निकाल नहीं सकते हैं, साइन निकाल देंगे तो आराम से निकल जाएगा। और ये हो गया आपका ये लॉजिक कैसे लिखना है, N one two N two one, सारी चीज़ें समझ में आ गई, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। जो नेक्स्ट वीडियो आएगा ना उसमें मैं लेंस के बारे में पढ़ाऊंगी। लेंस को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है, उन सारी कंफ्यूजन को मैं दूर करूंगी, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।